जी हाँ, सभी को नमस्कार। नासुला नॉलेज यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, मॉर्निंग धूपबत्ती वाली बस 40 क्लास और हरियाणा जी के खल्लास। दोस्तों, मॉर्निंग धूपबत्ती के आज के इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं हिसार और अम्बाला से संबंधित महत्वपूर्ण दो सौ तिरपन क्वेश्चनों की सीरीज। अभी दो जिले एक साथ कवर करने का रीज़न ये है कि टाइम है कम और काम है ज़्यादा। सुबह सुबह मॉर्निंग में अगर ये अगरबत्ती लग जाए मॉर्निंग धूपबत्ती वाली, तो दोस्तों कहना ही क्या, दिन में बाकी सब्जेक्ट पढ़ते रहेंगे। ओके, तो स्टार्ट करते हैं हिसार से। क्वेश्चन नंबर एक, तो इसमें है सबसे पहले गठन। गठन गठन कब हुआ हिसार का? एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को, जब हरियाणा पंजाब से अलग हुआ था। उस समय हरियाणा में सात जिले बने थे, उनमें से एक हिसार भी था दोस्तों। और उस समय हिसार जो था वो हरियाणा का सबसे बड़ा जिला। ओके दोस्तों, कौन सा था? हरियाणा का सबसे बड़ा जिला हुआ करता था हिसार। लेकिन वर्तमान में कौन सा है? वर्तमान में है सिरसा, हरियाणा का सबसे बड़ा जिला। उस समय सबसे छोटा जिला हुआ करता था जींद, और वर्तमान में सबसे छोटा जिला है फरीदाबाद। ओके दोस्तों, नेक्स्ट है मंडल। हिसार किस मंडल के अंतर्गत आता है? हिसार हिसार मंडल के अंडर ही आता है दोस्तों। जनसंख्या घनत्व, हिसार का जनसंख्या घनत्व है चार सौ अड़तीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। इसका मतलब यह होता है कि एक वर्ग किलोमीटर के दायरे में औसतन चार सौ अड़तीस व्यक्ति रहते हैं हिसार में दो हज़ार ग्यारह के अनुसार। जनसंख्या, हिसार की जनसंख्या है सत्रह लाख तिरतालीस हज़ार नौ सौ इकतीस व्यक्ति दो हज़ार ग्यारह के अनुसार। नेक्स्ट है क्षेत्रफल। हिसार का क्षेत्रफल है दोस्तों तीन हज़ार नौ सौ तिरासी वर्ग किलोमीटर, जो कि दूसरे नंबर पर है सिरसा के बाद। नेक्स्ट है लिंगानुपात, आठ सौ बहत्तर लड़कियां प्रति एक हज़ार लड़के दो हज़ार ग्यारह के अनुसार। नेक्स्ट है दोस्तों साक्षरता दर, यह है बहत्तर पॉइंट एटी नाइन परसेंट दो हज़ार ग्यारह के अनुसार। और आरक्षित सीट है उकलाना। हरियाणा विधानसभा में जो नब्बे सीटें हैं, नब्बे में से जो सत्रह आरक्षित सीट है उनमें से है एक कौन सी? उकलाना। नेक्स्ट दोस्तों तहसील, हिसार के अंदर कौन कौन सी तहसील है? हिसार, हांसी, बरवाला, आदमपुर और नारनौंद। कौन सी? हिसार, हांसी, बरवाला, आदमपुर और नारनौंद। दोस्तों यह है नारनौंद हिसार में, एक है नारनौल महेंद्रगढ़ में। यह है बरवाला हिसार में, एक और बरवाला है जो कि पंचकुला में है, याद रखना। नेक्स्ट उप तहसील। उप तहसील दोस्तों उकलाना मंडी, बालसमंद और बांस। कौन सी? उकलाना मंडी, बालसमंद और बांस। ठीक है दोस्तों, और ये जो उकलाना है, जो आरक्षित सीट है, यहाँ पे कौन है विधायक? अनूप धानक जी। नेक्स्ट उपमंडल, हिसार के उपमंडल कौन कौन से हैं? हिसार में दोस्तों हिसार, हांसी और बरवाला, ये तीनों उपमंडल है।
खंड, ब्लॉक्स, हरियाणा में 2011 के बाद में अगर देखते हैं तो हमें हमेशा देखने को मिला है कि कितने खंड हैं 140, लेकिन अगर आज की डेट में देखते हैं तो ये हो चुके हैं 143, जिनमें से सबसे ज़्यादा 10 खंडों वाला जो जिला है दोस्तों वो है हिसार। कौन कौन से? Barwala, Adampur, Bans, Hansi one, Hansi two, हिसार one, हिसार two, Agroha, Narnaund, Uklana. ये कितने हैं? दस। दस ब्लॉक के साथ हिसार एक नंबर पर है दोस्तों। सबसे ज़्यादा ब्लॉक वाला जिला कौन सा है? सबसे ज़्यादा खंड वाला जिला कौन सा है? हिसार। ओके, उपनाम, इसके उपनाम कौन कौन से हैं? इस्पात नगरी, मैग्नेट सिटी और स्टील सिटी उपनामों से जाना जाता है हिसार को। क्वेश्चन नंबर टू, हिसार का प्राचीन नाम क्या क्या है दोस्तों? हिसार के प्राचीन नाम है इशुकार, लारा लाल व लारा खुर्द। ये क्या है? हिसार के प्राचीन नाम। क्वेश्चन नंबर थ्री, हिसार किस भाषा का शब्द है? दोस्तों हिसार जो है ना वो फारसी भाषा का शब्द है। देखिए फिरोज शाह तुगलक ने जब हिसार को बसाया था तो इसका नाम रखा था हिसार ए फिरोजा, यानी कि फिरोज का दुर्ग, फिरोज का किला। ओके दोस्तों, यानी कि जो हिसार का मतलब है वो है किला, हिसार का जो मतलब है वो है दुर्ग, हिसार जो है एक फारसी भाषा का शब्द है। ओके दोस्तों, नेक्स्ट, फारसी भाषा में हिसार का क्या अर्थ है? किला ओब्लिक दुर्ग। क्वेश्चन नंबर फाइव, हिसार फिरोजा की स्थापना किसने की थी? फिरोज शाह तुगलक ने। किसने की? फिरोज शाह तुगलक ने तेरह सौ चौवन में दोस्तों। कब की? तेरह सौ चौवन में फिरोज शाह तुगलक द्वारा हिसार फिरोजा की स्थापना की गई थी। क्वेश्चन नंबर सिक्स, फिरोज शाह तुगलक का जन्म कब हुआ था? तेरह सौ नौ में दोस्तों, तेरह सौ नौ में। नेक्स्ट, सल्तनत काल का ताजमहल यानी कि गुजरी महल। सल्तनत काल का ताजमहल यानी कि गुजरी महल किस जिले में है? हिसार में है। दोस्तों सल्तनत काल का ताजमहल गुजरी महल को कहा जाता है। और हरियाणा की किस इमारत को ताजमहल की संज्ञा दी गई है? वो है शेख शेख चिल्ली का मकबरा। कहाँ? थानेसर, कुरुक्षेत्र में। Next question number eight, Gujri Mahal का निर्माण किसने करवाया था? गुजरी महल का निर्माण दोस्तों फिरोज शाह तुगलक ने करवाया था। नेक्स्ट, गुजरी महल के एक स्तंभ पर कितने अभिलेख हैं जो कि क्या, जो कि आठ जगहों से आने वाले भागवतों की सूचना देते हैं। ये एक स्तंभ पर आठ अभिलेख हैं दोस्तों। कितने अभिलेख हैं? आठ अभिलेख हैं एक स्तंभ पर।
जो कि आठ अलग अलग जगह से आने वाले भागवतों की सूचना प्रदान करते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन, गुजरी महल के निर्माण में किस तरह के पत्थरों का इस्तेमाल किया गया था? काले पत्थरों का। किस तरह के पत्थरों का? काले पत्थरों का इस्तेमाल किया गया था दोस्तों गुजरी महल के निर्माण में। Next question number ten, eleven sorry, Hisar Firoza शब्द से फिरोजा को किसने हटाया था? दोस्तों अकबर ने। अकबर ने हिसार ए फिरोजा शब्द के आगे से क्या है, फिरोजा को हटवा दिया था। ठीक है कि भाई ये फिरोज का किला नहीं, हाँ भाई अकबर का शासनकाल चल रहा है तो अकबर का किला, तो उसने फिरोजा शब्द को हटवा दिया था। नेक्स्ट, हिसार दुर्ग के कुल कितने गेट है? दोस्तों इसके चार गेट हैं, Nagauri gate, Mori gate, Delhi gate और तलाकी गेट। कौन कौन से? हिसार दुर्ग के चार गेट है, हांसी दुर्ग के पांच गेट है, याद रखना। कौन कौन से है हिसार दुर्ग के? Nagauri gate, Mori gate, Delhi gate और तलाकी गेट। नेक्स्ट, हिसार के किस गेट में शेख जुनैद की मजार है? शेख जुनैद की मजार है नागौरी गेट में दोस्तों। किस गेट में? नागौरी गेट में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, और इसी नागौरी गेट के अंदर एक गुरुद्वारा भी है, एक गुरुद्वारा भी है, क्या नाम है? हिसार के किस गेट में गुरुद्वारा श्री गुरु सिंह सभा है? तो ये है नागौरी गेट में ही गुरु सिंह सभा गुरुद्वारा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, हिसार में अशोक की लाट यानी कि लाट की मस्जिद, क्या बोले? अशोक की लाट या कहें लाट की मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? फिरोज शाह तुगलक ने करवाया था लाट की मस्जिद का निर्माण दोस्तों। ओके नेक्स्ट, लगातार छत्तीस घंटे इक्कीस मिनट तक सूर्य नमस्कार का रिकॉर्ड किस व्यक्ति के नाम पर है? लगातार छत्तीस घंटे इक्कीस मिनट तक सूर्य नमस्कार का जो रिकॉर्ड है वो है संदीप आर्य के नाम पर, और रहने वाले कहाँ के हैं? अपने हरियाणा हिसार के। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सत्रह, हरियाणा में जस्ती लोहे का उत्पादन सबसे ज़्यादा किस जिले में होता है? जस्ती लोहा दोस्तों, जस्ती लोहे का जो उत्पादन होता है सबसे ज़्यादा हिसार में होता है। अगर बात करी जाए कच्चा लोहा कहाँ से सबसे ज़्यादा होता है? कच्चा लोहा महेंद्रगढ़ में। ओके नेक्स्ट, हरियाणा में चौधरी चरण सिंह कृषि विश्वविद्यालय किस स्थान पर है जिसकी स्थापना 1970 में हुई थी? कहाँ पर है? हिसार में। हिसार में है दोस्तों चौधरी चरण सिंह कृषि विश्वविद्यालय, जिसे एच ए यू यानी कि हिसार एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के नाम से भी जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, चौधरी चरण सिंह कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई थी? दो फरवरी 1970 को। कब हुई? दो फरवरी 1970 को। क्वेश्चन नंबर बीस, चौधरी चरण सिंह कृषि विश्वविद्यालय में धान पर शोध कार्य, किस पर दोस्तों? धान पर, इस शब्द को ध्यान रखना। क्या धान पर शोध कार्य कब शुरू हुआ था? 1970 में।
क्वेश्चन नंबर इक्कीस, चौधरी चरण सिंह कृषि विश्वविद्यालय की मुख्य पत्रिका कौन सी है? हरियाणा खेती। एग्जाम में पूछा जा चुका क्वेश्चन है दोस्तों। कौन सा? उन्नीसवां, बीसवां और इक्कीसवां, तीनों क्वेश्चन ऑलरेडी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। क्वेश्चन नंबर बाईस, चौधरी चरण सिंह कृषि विश्वविद्यालय द्वारा किसान मेले का आयोजन कब किया जाता है? किसान मेला दोस्तों मार्च और सितंबर महीने में। कब? मार्च और सितंबर महीने में इस मेले का आयोजन किया जाता है। क्वेश्चन नंबर तेईस, चौधरी चरण सिंह कृषि विश्वविद्यालय को अन्य किस नाम से जानते हैं? इसे जानते हैं दोस्तों हिसार एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के नाम से, यानी कि हिसार कृषि विश्वविद्यालय, H A U. Question number चौबीस, चौधरी चरण सिंह कृषि विश्वविद्यालय का पुराना नाम क्या था? भाई इसका कोई पुराना नाम भी था, वो था पंजाब कृषि विश्वविद्यालय, और बदल कर क्या कर दिया गया? चौधरी चरण सिंह कृषि विश्वविद्यालय। तो क्वेश्चन अगला यह है कि पंजाब कृषि विश्वविद्यालय का नाम बदलकर चौधरी चरण सिंह कृषि विश्वविद्यालय कब किया गया? इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यानवे को। कब किया गया? इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यानवे को। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, चौधरी चरण सिंह कृषि विश्वविद्यालय को सर्वोच्च संस्थान का पुरस्कार कब मिला? सर्वोच्च संस्थान का पुरस्कार मिला दोस्तों उन्नीस सौ सत्तानवे में। कब मिला? उन्नीस सौ सत्तानवे में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, हरियाणा के किस विश्वविद्यालय में सबसे पहले पांच मेगावाट का सोलर प्लांट लगाया गया? क्या लगाया गया? सोलर प्लांट लगाया गया। कितने मेगावाट का? पांच मेगावाट का। चौधरी चरण सिंह कृषि विश्वविद्यालय हिसार में। ओके, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, चौधरी चरण सिंह कृषि विश्वविद्यालय यानी कि एच ए यू का मोटो क्या है? इसका मोटो है दोस्तों कृषि देव महालक्ष्मी, कृषि देव महालक्ष्मी। नेक्स्ट, अंगूर से शराब बनाने की देन किस विश्वविद्यालय की है? किससे? अंगूर से। यह है चौधरी चरण सिंह कृषि विश्वविद्यालय की देन। कौन से विश्वविद्यालय की देन दोस्तों? चौधरी चरण सिंह कृषि विश्वविद्यालय की देन। नेक्स्ट, हरियाणा का पहला मॉडल एम्प्लॉयमेंट एवं काउंसलिंग सेंटर किस जिले में बनाया गया? दोस्तों हिसार में। हरियाणा का पहला मॉडल एम्प्लॉयमेंट एवं काउंसलिंग सेंटर किस जिले में बनाया गया? हिसार में। नेक्स्ट, हरियाणा में मौसम के बारे में जानकारी देने वाली हरसेक संस्था, कौन सी संस्था दोस्तों? हरसेक संस्था की हिसार में संस्था स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ छियासी में। उन्नीस सौ छियासी में इस संस्था की स्थापना की गई। नेक्स्ट, हिसार में कैंट की स्थापना कब हुई? दोस्तों हिसार कैंट की स्थापना पूछी है पंद्रह नवंबर उन्नीस सौ बयासी को, पंद्रह नवंबर उन्नीस सौ बयासी को। और साथ में ही याद कर लेते हैं अम्बाला कैंट। अम्बाला कैंट की स्थापना कब हुई? अठारह सौ तिरतालीस में। नेक्स्ट, हिसार के किस स्थान से सूर्य भगवान की मूर्ति मिली है दोस्तों? अग्रोहा से। हिसार के अग्रोहा से सूर्य भगवान की मूर्ति प्राप्त हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चौंतीस, संगीत के साथ सुरों की सोने की ईंट हरियाणा के किस स्थान से मिली है? संगीत के साथ सुरों की सोने की ईंट हरियाणा के अग्रोहा से मिली है।
क्वेश्चन नंबर 35, हरियाणा में वैश्य समाज का उद्गम स्थल कौन सा है? वैश्य समाज का उद्गम स्थल दोस्तों अग्रोहा हिसार, अग्रोहा हिसार से है। महाराजा अग्रसेन का संबंध रहा है अग्रोहा से, और अग्रवाल जो समाज है दोस्तों वो महाराजा अग्रसेन के ही वंशज मानते हैं अपने आप को। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 36, कुंवारी गांव हिसार में कौन सा प्रसिद्ध मंदिर है? कुंवारी गांव हिसार में बुआ कुंवारी का मंदिर है दोस्तों। कौन सा मंदिर है? बुआ कुंवारी का मंदिर। क्वेश्चन नंबर 37, एशिया का सबसे बड़ा पशु फार्म किस स्थान पर है? हिसार में है। 1809 में इसकी स्थापना हुई दोस्तों। कब हुई? 1809 में इसकी स्थापना हुई थी। एशिया का सबसे बड़ा पशु फार्म हिसार। क्वेश्चन नंबर 38, सुल्तानपुरिया गांव हिसार में कौन सा डेरा स्थित है? दोस्तों सुल्तानपुरिया गांव हिसार में सीलनाथ का डेरा स्थित है। कौन सा? सीलनाथ जी का डेरा स्थित है। क्वेश्चन नंबर 39, लाला लाजपत राय पशु विश्वविद्यालय की स्थापना हिसार में कब हुई? क्वेश्चन कैसे बनेगा? लाला लाजपत राय पशु विश्वविद्यालय कहाँ है? हिसार में। इसकी स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ, सॉरी, दो हज़ार दस में। कब हुई? 2010 में। क्वेश्चन नंबर 40, हरियाणा में दो पर्यावरण न्यायालयों में से एक फरीदाबाद में है, बिल्कुल, तो दूसरा किस स्थान पर है? दूसरा है हिसार में दोस्तों। कहाँ है? हिसार में। क्वेश्चन नंबर 41, हिसार में पर्यावरण न्यायालय की स्थापना कब हुई? 6 फरवरी उन्नीस सौ सत्तानवे को। कब हुई? 6 फरवरी उन्नीस सौ सत्तानवे को हिसार पर्यावरण न्यायालय की स्थापना हुई दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 42, हरियाणा के किस व्यक्ति ने लॉर्ड इरविन को मारने के लिए रोहतक ट्रेन के नीचे लगाने के लिए बम बनाया था? दोस्तों इरविन को मारने के लिए रोहतक ट्रेन के नीचे लगाने के लिए जो बम बनाया था वो बनाया था वैद लेखराम ने। किसने? वैद लेखराम ने। और इनका संबंध कहां से है? हिसार से। Very good. Question number 43, Haryana में किस स्थान पर राज्य का प्रथम महिला ट्रेनिंग सेंटर है? प्रथम महिला ट्रेनिंग सेंटर हिसार, स्थापना 2017। कहां है? हिसार में, स्थापना 2017। क्वेश्चन नंबर 44, राजीव गांधी विद्युत परियोजना की निर्माता कंपनी रिलायंस ऊर्जा लिमिटेड को कोयला कहां से मिलता है दोस्तों? ये मिलता है महानदी कोलफील्ड लिमिटेड से। महानदी कोलफील्ड लिमिटेड उड़ीसा से। कहां से? महानदी कोलफील्ड लिमिटेड उड़ीसा से। नेक्स्ट, हरियाणा की प्रथम तापीय विद्युत परियोजना कौन सी है? राजीव गांधी तापीय विद्युत परियोजना हरियाणा की प्रथम तापीय विद्युत परियोजना है और जिसकी क्षमता कितनी है दोस्तों? 1200 मेगावाट। क्वेश्चन नंबर 46, राजीव गांधी तापीय विद्युत परियोजना की क्षमता कितनी मेगावाट है? 1200 megawatt. Next question number 47, राजीव गांधी तापीय विद्युत परियोजना हिसार के किस स्थान पर है? दोस्तों ये हिसार के खेदड़ में है। कहाँ है? हिसार के खेदड़ में है राजीव गांधी तापीय विद्युत परियोजना। नेक्स्ट, हरियाणा का प्रथम और एकमात्र दूरदर्शन केंद्र कौन सा है? हरियाणा का प्रथम और एकमात्र दूरदर्शन केंद्र है दोस्तों हिसार दूरदर्शन केंद्र, जिसकी स्थापना 1 नवंबर 2002 को हुई थी। 1 नवंबर 2002 को हुई थी और इसका उद्घाटन हरियाणा की सबसे कम उम्र की कैबिनेट मंत्री श्रीमती सुषमा स्वराज, स्वर्गीय सुषमा स्वराज जी ने किया था। क्वेश्चन नंबर 49, हरियाणा का सबसे ज्यादा गर्मी और चमकीली धूप वाला जिला कौन सा है? हिसार। हरियाणा का सबसे ज्यादा गर्मी और चमकीली धूप वाला जिला कौन सा है? हिसार। क्वेश्चन नंबर 50, हरियाणा में अग्रवाल समाज का केंद्र कौन सा जिला रहा है? ये रहा है दोस्तों हिसार। अग्रवाल समाज का केंद्र कौन सा जिला रहा है? हिसार। नेक्स्ट, 1936 में ग्राम सेवक पत्र का प्रकाशन हिसार से किसने किया? देखिए दो क्वेश्चन ऑलरेडी इसमें कवर कर दिया हमने। पहला कब? 1936 में। दूसरा क्या? ग्राम सेवक पत्र। तीसरा कहां से? हिसार से। और चौथा किसने किया? लाला हरदेव सहाय ने। लाला हरदेव सहाय ने 1936 में ग्राम सेवक पत्र का प्रकाशन दोस्तों हिसार से किया था। कहां से किया? हिसार से किया। यह था ग्राम सेवक। और 1941 में इन्होंने किया था सेवक। क्वेश्चन नंबर बावन, 1941 में सेवक पत्र का समाचार, सेवक पत्र का प्रकाशन हिसार से किसने किया? दोस्तों 1941 में सेवक पत्र का प्रकाशन हिसार से लाला हरदेव सहाय जी ने ही किया था। किसने? लाला हरदेव सहाय जी ने ही किया था। नेक्स्ट, 1948 में ब्रह्मानंद ने कौन सा समाचार पत्र निकाला? ज्ञानोदय। कहां से? हिसार से। 1948 में ब्रह्मानंद जी ने कौन सा समाचार पत्र निकाला? ज्ञानोदय, हिसार से। क्वेश्चन नंबर 54, 1950 में हरियाणा संदेश, दोस्तों हरियाणा संदेश समाचार पत्र का प्रकाशन हिसार से किसने किया था? सेठ महेश चंद ने। सेठ महेश चंद ने दो पत्र निकाले थे 1950 में, एक था हरियाणा संदेश, दूसरा है अमर ज्योत। कौन सा? अमर ज्योत समाचार पत्र हिसार से किसने निकाला? सेठ महेश चंद ने। किसने निकाला? सेठ महेश चंद जी ने ही निकाला था इसको भी। किसको? अमर ज्योत को। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर छप्पन, 1950 में प्यारेलाल ने कौन सा समाचार पत्र निकाला? दोस्तों रंगीला मुसाफिर। रंगीला मुसाफिर जो समाचार पत्र है वो 1950 में प्यारेलाल जी ने निकाला, हिसार से निकाला। क्वेश्चन नंबर सत्तावन, हरियाणा में पुरातात्विक विभाग का राज्य स्तरीय, कौन सा स्तरीय दोस्तों? राज्य स्तरीय, इस बात को ध्यान रखना। संग्रहालय कहाँ है? हिसार में है राज्य स्तरीय। अगर आ जाता यहाँ पर क्या राष्ट्रीय स्तरीय संग्रहालय कहाँ पर है हरियाणा में, तो हो जाता पंचकुला। क्या हो जाता? पंचकुला। याद रखना मेरे भाई। क्वेश्चन नंबर अठावन, मास्टर चंदगीराम किस गांव के रहने वाले थे दोस्तों? जिन्हें कहा जाता है हिंद केसरी और भारत केसरी मास्टर चंदगीराम। यह है हरियाणा का सबसे बड़ा गांव सिसाय गांव हिसार, सिसाय गांव हिसार। नेक्स्ट, मास्टर चंदगीराम को कौन कौन से खिताब मिले थे? इनको दोस्तों दो बार हिंद केसरी और भारत केसरी भी मिला है। दो बार हिंद केसरी और ये भारत केसरी भी रह चुके हैं। इसके अलावा मास्टर चंदगीराम को अर्जुन अवार्ड मिला दोस्तों 1969 में। कब मिला? 1969 में। और पद्मश्री अवार्ड मिला 1971 में। पद्मश्री अवार्ड कब मिला? 1971 में। क्वेश्चन नंबर बासठ, मास्टर चंदगीराम ने किन फिल्मों में काम किया है? दोस्तों इन्होंने वीर घटोत्कच, टार्जन, नटराज आदि फिल्मों में काम किया है। क्वेश्चन नंबर तिरसठ, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, थोड़ा ध्यान से देखना, डाउट नहीं रखना मेरे भाइयों। जैसा ऑप्शन वैसा ही टिक मारना है, टिक मारना है यानी कि किक मारना है पेपर में। ओके, तो भाई हरियाणा का सबसे बड़ा गांव कौन सा है? सिसाई गांव। कहाँ है? हिसार में। सबसे छोटा गांव कौन, कौन सा है? चितैन गांव। कहाँ है? फतेहाबाद में। लेकिन, लेकिन मेरे दोस्तों कुछ नए आंकड़े आप इन्हें भी याद रखें। क्या हरियाणा का सबसे बड़ा गांव कौन सा है? डिग्घल, झज्जर का। और दोस्तों हरियाणा का सबसे छोटा गांव कौन सा है? सुखी माजरा, पंचकुला का। लेकिन गलती से अगर ऑप्शन में पंचकुला ना हो और अम्बाला हो, क्या अम्बाला हो, तो आप अम्बाला को टिक कर देना। लेकिन अगर पंचकुला और अम्बाला दोनों हो तो सिर्फ पंचकुला को ही टिक करना। सुखी माजरा गांव पंचकुला, लेकिन अम्बाला हो और पंचकुला ना हो तो आप अम्बाला को टिक करना, ठीक है। लेकिन अगर चितैन भी हो और सुखी माजरा भी हो तो दोस्तों चितैन टिक किया जाएगा। ओके, सबसे बड़ा गांव कौन सा? सिसाय, नए आंकड़ों के अनुसार डिगल। सबसे छोटा गांव कौन सा? चितैन, नए आंकड़ों के अनुसार सुखी माजरा। और आपको बाकी मैंने बता दिया है किस जिले में है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चौसठ, हरियाणा का प्रथम हाईटेक गाय मसाज पार्लर किस जिले में है? प्रथम हाईटेक गाय मसाज पार्लर दोस्तों हिसार में है। कहाँ है? हिसार में है। नेक्स्ट, नेपाल और चीन की तरफ से माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई करने वाली देश की प्रथम महिला, देश की पहली महिला जो नेपाल और चीन की तरफ से माउंट एवरेस्ट पर चढ़ी वो है इंस्पेक्टर अनीता कुंडू जी। कहाँ की रहने वाली? फरीदपुर गांव हिसार की। 2013 में नेपाल के रास्ते 2017 में चीन के रास्ते। कहाँ चढ़ी? माउंट एवरेस्ट पर। कहाँ चढ़ी? माउंट एवरेस्ट पर चढ़ी। ओके, नेक्स्ट, हरियाणा की पहली महिला कौन है जिसे तेंजिंग नोर्गे अवार्ड मिला? दोस्तों तेंजिंग नोर्गे अवार्ड जो है ना वो पर्वतारोहण से संबंध रखता है। किससे? पर्वतारोहण से। और हरियाणा की पहली महिला जिसे तेंजिंग नोर्गे अवार्ड मिला यह है पहली पर्वतारोही महिला अनिता कुंडू। 2020 में मिला है दोस्तों। कब मिला? 2020 में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सड़सठ, हरियाणा का सर्वाधिक लवणता से ग्रस्त क्षेत्र कौन सा है? दोस्तों सर्वाधिक लवणता से ग्रस्त अगर पूछा जाए तो पूर्वी हिसार है, लेकिन, लेकिन थोड़ा सा उत्तरी भिवानी और उत्तरी रोहतक भी है। ठीक है, उत्तरी भिवानी और उत्तरी रोहतक भी थोड़ा बहुत है लवणता से ग्रस्त, लेकिन पूर्वी हिसार ज्यादा है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर अड़सठ, प्रसिद्ध कुचिपुड़ी नृत्यांगना शालू जिंदल किसकी पत्नी है? यह दोस्तों उद्योगपति और पूर्व सांसद नवीन जिंदल की। किसकी? नवीन जिंदल की, उद्योगपति और पूर्व सांसद नवीन जिंदल की। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 69, जी टीवी जिसकी स्थापना सांसद सुभाष चंद्रा ग्रुप द्वारा की गई है, इसका मुख्यालय कहाँ है? दोस्तों इसका मुख्यालय जो है ना हिसार में है। जी टीवी पूर्व सांसद कौन? सुभाष चंद्रा, जो कि निर्दलीय राज्यसभा के अध्यक्ष भी है दोस्तों। ओके, पूर्व सांसद नहीं, संसा-, सांसद ही है अभी भी। ओके नेक्स्ट, हरियाणा में flamingo, blue bird, black bird पर्यटक स्थल कहाँ है दोस्तों? हिसार में है। Flamingo, blue bird, black bird पर्यटक स्थल कहाँ है? हिसार में है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इकहत्तर, हरियाणा में महावीर स्टेडियम कहाँ है? हिसार में। क्वेश्चन नंबर बहत्तर, हिसार में कौन से प्रसिद्ध बिस्कुट का उत्पादन होता है? दोस्तों हिसार के अंदर जो प्रसिद्ध बिस्किट का उत्पादन होता है वो है 555। बिस्किट कौन सा? 555। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तिहत्तर, रविंद्रा ट्यूब, नीरज ट्यूब और जनक ट्यूब इंडस्ट्री किस स्थान पर है हरियाणा में? हिसार में। कहाँ है? हिसार में। रविंद्रा ट्यूब, नीरज ट्यूब और जनक ट्यूब इंडस्ट्रीज कहाँ है? हिसार में। नेक्स्ट 74, प्रसिद्ध बैडमिंटन खिलाड़ी साइना नेहवाल दोस्तों किस जिले की हैं? हिसार की। और इनका डेट ऑफ बर्थ क्या है? 17 मार्च 1990। 17 मार्च 1990 है इनका date of birth. Question number 75, Saina Nehwal पर कौन सी फिल्म बनी है? इन पर दोस्तों फिल्म बनी है साइना। कौन सी फिल्म बनी है? साइना। और इस फिल्म में जो हीरोइन है, एक्ट्रेस है, जिसने साइना नेहवाल का किरदार निभाया है, वो है अम्बाला की परिणीति चोपड़ा। कौन है? अम्बाला की परिणीति चोपड़ा। नेक्स्ट, एशिया की सबसे बड़ी ऑटो मार्केट कौन सी है दोस्तों? यह है हिसार। लेकिन ऑटो हब कौन सा है? मानेसर। ऑटो मार्केट हिसार, लेकिन ऑटो हब Manesar. Okay, question number 77, प्रसिद्ध अभिनेता यशपाल शर्मा का संबंध किस जिले से है? यह है दोस्तों हिसार से। यशपाल शर्मा का संबंध किस जिले से है? हिसार से। जानते हैं ना इन्हें भाई, गंगा जल फिल्म में हम्म सिंह इज किंग, अब तक छप्पन, game over, welcome to Sajjanpur आदि पिक्चरों में, और इसके अलावा राउडी राठौड़ को तो आप जानते होंगे, पुलिस इंस्पेक्टर है ये भी राउडी राठौड़ में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर अठहत्तर, प्रसिद्ध साहित्यकार विष्णु शर्मा का किस जिले से संबंध है? दोस्तों विष्णु शर्मा, इनका संबंध है हिसार से। नेक्स्ट, हरियाणा में केंद्रीय भैंस अनुसंधान यानी कि सी I R B केंद्र कहाँ पर है? दोस्तों केंद्रीय भैंस अनुसंधान केंद्र हिसार में है और इसकी स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ पचासी में। नेक्स्ट, राष्ट्रीय अश्व अनुसंधान संस्थान यानी कि एन आर सी ई किस स्थान पर है? ये भी दोस्तों हिसार में है। कहाँ पर है? हिसार में ही है। एन आर सी ई दोस्तों इसका फुल फॉर्म क्या है? National research centre on equines, national research centre on equines यानी कि राष्ट्रीय अश्व अनुसंधान केंद्र। और दोस्तों इसके ऊपर आया था C I R B. C I R B इसका फुल फॉर्म हो जाएगा दोस्तों central institute for research on buffaloes. Okay, next question number 81, Haryana में केंद्रीय भेड़ प्रजनन केंद्र यानी कि एन एस बी सी कहाँ है? यह है दोस्तों हिसार में, और इसकी स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ अड़सठ सत्तर में हुई थी। अब ये एन एस बी सी का फुल फॉर्म क्या हो जाएगा? नेशनल सीप ब्रीडिंग सेंटर। क्या है? नेशनल सीप ब्रीडिंग सेंटर यानी कि केंद्रीय भेड़ प्रजनन केंद्र। क्या? केंद्रीय भेड़ प्रजनन केंद्र। ओके, नेक्स्ट, हरियाणा में पशुधन फार्म में प्रजनन केंद्र किस स्थान पर है? पशुधन फार्म एवं प्रजनन केंद्र दोस्तों ये भी हिसार में ही है। क्वेश्चन नंबर 83, हरियाणा टीका संस्थान किस स्थान पर है? हरियाणा टीका संस्थान यानी कि एच वी वी आई किस स्थान पर है? हिसार में। और स्थापना कब हुई दोस्तों हिसार में? 1981 में। 1981 में तो हिसार में हुई है, लेकिन इससे पहले इसकी जो स्थापना हुई थी 1948 में दोस्तों शिमला में हुई थी। कहाँ हुई थी? 1948 में शिमला में हुई थी। अब आ जाता है हमारे सामने एच वी वी आई का फुल फॉर्म क्या होगा? हरियाणा वेटरनरी वैक्सीन इंस्टीट्यूट। क्या? Haryana veterinary vaccine institute. Okay, next question number 84, हरियाणा में भ्रूण प्रत्यारोपण प्रयोगशाला कहां पर है? हिसार में। और दोस्तों स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ पिचासी में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 85। इससे पहले मैं आपको रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, जिस भाई ने अभी तक नासुला नॉलेज यूट्यूब चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। और आपकी अपनी पुस्तक, आपकी अपनी पुस्तक हरियाणा मुस्कान जो कि मार्केट में अवेलेबल है, उसे पढ़ने के बाद में आपको ये जो आप वीडियो देख रहे हैं पीडीएफ की रिक्वायरमेंट नहीं है, क्योंकि ए टू जेड क्वेश्चन वहीं से ही लिए गए हैं। हमारी बुक है, आपकी बुक है। ओके, तो दोस्तों मैं कहना चाहूँगा एक बार आप पुस्तक पढ़ के देखिए, आप खुद अपने दोस्तों को मोटिवेट करेंगे कि भाई ये बुक ले ले, इससे बेस्ट तो है ही नहीं आज की डेट में। इन फ्यूचर आ जाए कोई गारंटी नहीं, क्योंकि बदलाव ही समय का नाम है। लेकिन आज की डेट में सबसे बेस्ट कौन सी है? हरियाणा मुस्कान। ठीक है दोस्तों, तो क्वेश्चन नंबर 85, हरियाणा में आधुनिक सुअर प्रजनन केंद्र कहाँ है? आधुनिक सुअर प्रजनन केंद्र दोस्तों ये भी हिसार में ही है और इसकी स्थापना उन्नीस सौ पिचासी में हुई है। क्वेश्चन नंबर छियासी, हिसार टेक्सटाइल्स की स्थापना कब हुई? दोस्तों हिसार टेक्सटाइल्स की पूछी है 1955 में हुई है, लेकिन साथ ही हम भिवानी टेक्सटाइल्स को भी याद कर लेते हैं, इसकी स्थापना उन्नीस सौ सैंतीस में हुई थी। भिवानी टेक्सटाइल्स उन्नीस सौ सैंतीस, हिसार टेक्सटाइल्स उन्नीस सौ पचपन, हिसार कैंट उन्नीस सौ बयासी, अम्बाला कैंट अठारह सौ तिरतालीस। ओके, याद रहेगा। नेक्स्ट, मेजर स्वाति मेहता नेयर का संबंध किस जिले से है? हिसार से। मेजर स्वाति मेहता नेयर का संबंध है हिसार से। क्वेश्चन नंबर 88, हरियाणा के प्रथम महिला फ्लाइंग ऑफिसर कौन थी? दोस्तों हरियाणा के प्रथम महिला फ्लाइंग ऑफिसर बनने वाली ये है गौरी सिहाग, हिसार की। गौरी सिहाग हिसार की। नेक्स्ट, हिसार में गुरु जम्भेश्वर विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई? दोस्तों गुरु जम्भेश्वर विश्वविद्यालय जिसके वर्तमान में प्रोफेसर कौन है कुलपति? प्रोफेसर टंकेश्वर जी। इसकी स्थापना 20 अक्टूबर उन्नीस सौ पचानवे को हुई। कब हुई? 20 अक्टूबर उन्नीस सौ पचानवे को। क्वेश्चन नंबर 90, हांसी का दुर्ग किस जिले में है? दोस्तों हांसी का दुर्ग हिसार में है। कहाँ है? हिसार में है। क्वेश्चन नंबर इक्यानवे, हांसी या कहे असीगढ़ के दुर्ग यानी कि किले का निर्माण किसने करवाया था? यह करवाया था पृथ्वीराज चौहान ने। कब करवाया? बारहवीं शताब्दी में। बारहवीं शताब्दी में। क्वेश्चन नंबर 92, हांसी का वर्णन किस ग्रंथ से मिलता है? दोस्तों हांसी का जो वर्णन ना वो चंद्रबरदाई द्वारा रचित पृथ्वीराज रासो में मिलता है। अब ये चंद्रबरदाई कौन था? पृथ्वीराज चौहान का दरबारी कवि। ओके दोस्तों, चंद्रबरदाई, इसकी रचना का क्या नाम है? पृथ्वीराज रासो, जिसमें हांसी का वर्णन मिलता है।
क्वेश्चन नंबर तिरानवे, पुराने समय में असीगढ़ के किले में किस चीज़ का निर्माण होता था? दोस्तों पुराने समय में असीगढ़ के किले में तलवार का निर्माण होता था। किस चीज़ का? तलवार का। असीगढ़ बोले तो हांसी का किला। ओके, नेक्स्ट, असीगढ़ के किले को अन्य किस नाम से जाना जाता है? दोस्तों असीगढ़ के किले को अन्य जो नाम जाना जाता है वो है तलवार का किला। क्या है? तलवार का किला के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पिचानवे, हरियाणा में लोह नलिकाएं और पाइप उद्योग किस जिले का प्रसिद्ध है? दोस्तों लोह नलिकाएं और जो पाइप उद्योग है ये ग्राम सचिव एग्जाम 2021 में पूछा गया क्वेश्चन है। हिसार का प्रसिद्ध है भाई। कहाँ का? हिसार का। नेक्स्ट, हिसार को हरियाणा का किस नंबर का औद्योगिक नगर कहा गया है? किस नंबर का? दूसरे नंबर का। पहले का कौन है? फरीदाबाद। ओके, पहले नंबर का है फरीदाबाद, दूसरे नंबर का है हिसार। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 97, राजस्थान का प्रसिद्ध गणगौर नृत्य हरियाणा के किस जिले में किया जाता है? दोस्तों हिसार में किया जाता है गणगौर नृत्य। यह महिलाओं के द्वारा किया जाता है, भगवान शिव को खुश करने के लिए किया जाता है। ओके, क्वेश्चन नंबर 98, भगवान शिव और मां पार्वती को खुश करने के लिए गणगौर नृत्य किसके द्वारा किया जाता है? महिलाओं के द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा किया जाता है? महिलाओं के द्वारा किया जाता है। सिर के ऊपर छोटी जो हंडिया होती है ना, मटकी, वो भर के और कलश यात्रा की जाती है दोस्तों, पानी का भर के उसके ऊपर नारियल होता है, पत्ते होते हैं, कलश यात्रा निकाली जाती है। ठीक है, महिलाओं द्वारा होता है। क्वेश्चन नंबर 99, अभिनेत्री मल्लिका सहरावत, दूसरा नाम क्या है? रीमा लांबा का जन्म किस जिले में हुआ था? दोस्तों हिसार में हुआ है। मल्लिका सहरावत का जन्म कहाँ हुआ है? हिसार में। क्वेश्चन नंबर 100, हिसार से हरियाणा की प्रथम अभिनेत्री उषा शर्मा ने किस प्रसिद्ध फिल्म में काम किया है? यह है दोस्तों चंद्रावल फिल्म। चंद्रावल फिल्म में काम किया है उषा शर्मा ने। ओके, नेक्स्ट, आसाराम जाट द्वारा किस शहर को स्थापित किया गया था? हांसी को। आसाराम जाट ने किस शहर को स्थापित किया दोस्तों? हांसी को। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 102, हांसी के कितने प्रवेश द्वार है? दोस्तों हमने स्टार्टिंग में आपको बताया था हिसार के द्वार है कितने? चार। कौन कौन से? Delhi gate, Talaki gate, Nagauri gate और Delhi gate, Talaki gate, Nagauri gate और कौन था? जुनैद के मजार जिसमें है, sorry Mori gate. Nagauri gate, Mori gate, Delhi gate और तलाकी गेट। और नागौरी गेट के अंदर है शेख जुनैद के मजार, यही हमने बताया था। तो वो थे हिसार के गेट। और अब आ जाते हैं हांसी के गेट। हांसी के कितने प्रवेश द्वार है दोस्तों? हांसी के है दोस्तों पांच। कितने हैं? पांच प्रवेश द्वार है। कौन कौन से हैं?
Badsi gate, Umra gate, Delhi gate, हिसार gate उत्तर और हिसार गेट पश्चिम। ओके, हिसार गेट उत्तर और हिसार गेट पश्चिम। दोस्तों यहाँ पर एक शब्द आया है उमरा गेट। कौन सा? उमरा गेट। उमरा गेट कहाँ है? हांसी में। और उमरी कहाँ है? कुरुक्षेत्र में। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट, उमरा गेट किस जिले में है? हांसी हिसार में, लेकिन उमरी कहाँ है? कुरुक्षेत्र में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 104, हांसी का प्राचीन नाम क्या था? आसी या असी का? आसी या असी का, ये था हांसी का प्राचीन यानी कि पुराना नाम। क्वेश्चन नंबर 105, जॉर्ज थॉमस कौन था? दोस्तों जॉर्ज थॉमस एक आयरलैंड का निवासी था जो कि भारत 1782 में आया था लूटपाट के लिए। नेक्स्ट, जॉर्ज थॉमस समरू बेगम की सेना में कब भर्ती हुआ था? दोस्तों सत्रह सौ सतासी में हुआ था। कब हुआ? सत्रह सौ सतासी में हुआ था। और भाड़ावास के सत्रह सौ नवासी के युद्ध में उसने समरू बेगम के पति शाह आलम की जान बचाई थी। ठीक है दोस्तों, इसी वजह से समरू बेगम ने उसे यूपी में एक एरिया दे दिया था शासन के लिए, और धीरे धीरे उसने शासन इतना बढ़ाया कि वो तो बहुत ही ज़्यादा कब्जा ही कर लिया शेर के पट्टे ने। नेक्स्ट, जॉर्ज थॉमस का उपनाम क्या था? जहाज साहब था उसका उपनाम, जहाज साहब था उसका उपनाम। नेक्स्ट, हाँ जी वही क्वेश्चन आ गया, जॉर्ज थॉमस को समरू बेगम ने टप्पल, टप्पल बोले तो यूपी में है जगह, टप्पल का जागीरदार क्यों बनाया था? क्योंकि उसने रेवाड़ी के युद्ध में या कहें भाड़ावास के युद्ध में सत्रह सौ नवासी में समरू बेगम के पति शाह आलम की जान बचाई थी। इसी से खुश होकर समरू बेगम ने जॉर्ज थॉमस को टप्पल यानी कि यूपी के अंदर है टप्पल का जागीरदार बना दिया था। एक डाकू जागीरदार बन गया भैया। क्वेश्चन नंबर एक सौ नौ, सत्रह सौ छियानवे में जॉर्ज थॉमस ने किसे हराया था? दोस्तों रामगढ़ किसानों को हराया था। किसको? रामगढ़ किसानों को हराया था सत्रह सौ छियानवे में। क्वेश्चन नंबर अट्ठानवे, सॉरी एक सौ दस, सत्रह सौ अट्ठानवे में जॉर्ज थॉमस ने भिवानी में किसे हराया? भिवानी में दोस्तों ये हराया सिखों को। किसको हराया? सिखों को हराया था। क्वेश्चन नंबर एक सौ ग्यारह, सत्रह सौ निन्यानवे में जॉर्ज थॉमस ने नारनौंद के युद्ध में किसे हराया? दोस्तों यहां भी उसने सिखों को ही हराया, और ये युद्ध कहां हुआ? नारनौंद का युद्ध था, हिसार का। नेक्स्ट, 1801 में बेरी के दूसरे युद्ध में किसकी संयुक्त सेना ने थॉमस यानी कि जॉर्ज थॉमस की सेना को हरा दिया था? ये संयुक्त सेना थी सिख और मराठा की संयुक्त सेना, इसने जॉर्ज थॉमस की सेना को हरा दिया था। क्वेश्चन नंबर 113, जॉर्ज थॉमस की मृत्यु कब हुई? इसकी मृत्यु दोस्तों 1802 में बहरामपुर वेस्ट बंगाल में हुई थी। कब हुई थी? बहरामपुर वेस्ट बंगाल में 1802 में हुई थी। वेस्ट बंगाल बोले तो पश्चिमी बंगाल। नेक्स्ट, क्वेश्चन नंबर 114, हरियाणा में कौन सा शासक तोड़ीदार बंदूकें बनाता था? तोड़ीदार बंदूकें बनाने वाला दौर जॉर्ज थॉमस ही था। कौन था? George Thomas. क्वेश्चन नंबर 115, किस शासक ने सिखों को सिकट्टे साहिब की संज्ञा दी है? तो सिखों को सिकट्टे साहिब की संज्ञा देने वाला यह शासक था जॉर्ज थॉमस। कौन था? George Thomas. Next question number 116, जॉर्जगढ़ का दुर्ग किस स्थान पर है? जॉर्जगढ़ बोले तो जहाजगढ़। ओके दोस्तों, जॉर्जगढ़ का दुर्ग जो है वो झज्जर में ही है। क्वेश्चन नंबर 117, जॉर्जगढ़ को वर्तमान में किस नाम से जाना जाता है? दोस्तों वर्तमान में इसे जहाजगढ़ के नाम से जाना जाता है। कहाँ है? झज्जर में। वर्तमान में इसे जहाजगढ़ के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट 118, जॉर्जगढ़ के दुर्ग या के किले का निर्माण किसने करवाया था? भाई ये जॉर्ज थॉमस ने ही करवाया था जॉर्जगढ़ के दुर्ग या किले का निर्माण। क्वेश्चन नंबर 119, जॉर्ज थॉमस के टकसाल में बने सिक्कों को क्या कहते थे? दोस्तों इसे सिक्का ए शाही के नाम से जाना जाता था। किसके नाम से? सिक्का ए शाही के नाम से जाना जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 120, जॉर्ज थॉमस का आवास स्थल कहां पर था? दोस्तों इसका जो आवास स्थल था वो हिसार में ही था। कहां था? हिसार में। नेक्स्ट, जॉर्ज थॉमस के आवास को किस नाम से जाना जाता था? दोस्तों इसके नाम आवास को जाना जाता था जहाज कोठी के नाम से, जो कि वर्तमान में जहाज कोठी संग्रहालय बनाया गया है। किस नाम से जाना जाता था? जहाज कोठी के नाम से। नेक्स्ट, वर्तमान में जॉर्ज थॉमस के आवास में क्या बनाया गया है? इसके आवास में दोस्तों जहाज कोठी संग्रहालय बनाया गया है। क्वेश्चन नंबर 123, हरियाणा में बनभौरी देवी का मेला कहाँ लगता है? बनभौरी देवी का मेला दोस्तों, इस देवी का मेला भी कहाँ लगता है? हिसार में ही लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 124, हरियाणा में महाराज अग्रसेन का मेला कहाँ लगता है? महाराज अग्रसेन का मेला अग्रोहा हिसार में लगता है। कहाँ लगता है? अग्रोहा हिसार में। नेक्स्ट, हरियाणा में मत्स्य विश्वविद्यालय को किस स्थान पर स्थापित किया जा रहा है? मत्स्य विश्वविद्यालय को दोस्तों हिसार में स्थापित किया जा रहा है। क्वेश्चन नंबर 126, लाला लाजपत राय का जन्म किस स्थान पर हुआ था? दोस्तों लाला लाजपत राय जी का जन्म हुआ था अविभाजित पंजाब में, यानी कि पाकिस्तान वाले पंजाब में। नेक्स्ट, लाला लाजपत राय ने वकालत किस स्थान से शुरू की थी? दोस्तों इन्होंने अपनी वकालत का जो कार्य शुरू किया था वो हिसार से किया था। नेक्स्ट, हरियाणा में अंतर्राष्ट्रीय विमान केंद्र कहाँ स्थापित किया जाएगा? ये किया जाएगा दोस्तों हिसार में।
अगला, हिसार से बाबर के विरुद्ध विद्रोह किसने किया था? दोस्तों ये किया था हमीद खान सारंगवानी ने। बाबर के खिलाफ जो विरोध किया था हमीद खान सारंगवानी ने किया था। क्वेश्चन नंबर 130, हरियाणा में नया एंटी रेट्रोवायरल ट्रीटमेंट सेंटर कहाँ खोला जाएगा? हरियाणा में नया anti retroviral treatment centre Hisar के अग्रोहा में खोला जाएगा। दोस्तों इस सेंटर में एचआईवी संक्रमित मरीजों का मरीजों का इलाज किया जाएगा। किसका? एचआईवी संक्रमित मरीजों का। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 131, हरियाणा के किस स्थान पर कालाचीर बाबा मेला लगता है? तो कालाचीर जो बाबा मेला लगता है दोस्तों कोथकला नारनौंद, कहाँ? कोथकला नारनौंद हिसार में लगता है। नेक्स्ट, मुर्रा अनुसंधान एवं कौशल विकास केंद्र की स्थापना कहाँ की गई है? नारनौंद हिसार में। नारनौंद हिसार में की गई स्थापना मुर्रा अनुसंधान एवं कौशल विकास केंद्र की। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 133, बिजोलिया राजस्थान अभिलेख में राज्य के किस शहर का वर्णन मिलता है? यानी कि राजस्थान के जो बिजोलिया से एक अभिलेख मिला है उसमें हरियाणा के हांसी का वर्णन मिलता है। किसका वर्णन मिलता है? हरियाणा के हांसी का वर्णन मिलता है। क्वेश्चन नंबर 134, हिसार का कौन सा शहर चेटांग नदी के किनारे बसा हुआ था? दोस्तों सीसवाल शहर। चेटांग नदी बोले तो चोटांग नदी, चोटांग नदी बोले तो दृश्यदवती नदी, दृश्यदवती नदी बोले तो सरस्वती नदी। दोस्तों ये सारे नाम जो है ना अलग अलग जगह पे अलग अलग नाम दिए गए हैं, है एक ही। ऋग्वेद में इसको दृश्यदवती भी बोला गया है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट, महमूद गजनवी ने हरियाणा के किस शहर में अपनी राजधानी बनाया था? महमूद गजनवी ने हरियाणा के हांसी को अपनी राजधानी बनाया था। किसको? हांसी को अपनी राजधानी बनाया था। क्वेश्चन नंबर 136, आकाशवाणी केंद्र हिसार की स्थापना कब हुई? दोस्तों आकाशवाणी केंद्र हिसार की स्थापना 26 जनवरी 1999 को हुई थी और यह हरियाणा का तीसरा आकाशवाणी केंद्र था। इसका मतलब दूसरा भी कोई होगा और पहला भी कोई होगा। दूसरा था दोस्तों कुरुक्षेत्र, 24 जून उन्नीस सौ इक्यानवे में स्थापना हुई थी और पहला दोस्तों रोहतक था जिसकी 8 मई 1976 को स्थापना हुई थी। नेक्स्ट, चंद्रबरदाई का हरियाणा के किस जिले से संबंध था? चंद्रबरदाई पृथ्वीराज चौहान का दरबारी कवि, इसका संबंध दोस्तों हिसार से ही था। कहां से? हिसार से। ओके, देखो भाई टॉपिक लंबा है, क्वेश्चन ज्यादा है, बोर होने का इरादा है? नो, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल बोर नहीं होना। क्यों नहीं होना? क्योंकि सुबह सुबह का समय समय है, मॉर्निंग धूप बत्ती लगाई जा रही है और इसी धूप बत्ती में बोर हो जाएंगे तो दिन कैसा निकलेगा? अभी तो आपने मैथ, फिजिक्स, केमिस्ट्री, साइंस, पता नहीं हिस्ट्री क्या क्या पढ़ना है, ज्योग्राफी पढ़नी है जो कि कोचिंग सेंटर पढ़ोगे या सेल्फ स्टडी करोगे। ओके, तो कोचिंग सेंटर पे जो आपको पढ़ाया जाएगा हरियाणा जी के, वो तो आपका रिवाइज हो जाएगा और हम यहाँ मॉर्निंग में डेली एक वीडियो लेके आ रहे हैं। तो इन चीज़ों से बोर नहीं होना है, बोर होने वाले कभी सक्सेस नहीं होते, सफल नहीं होते, ध्यान देना। नेक्स्ट, सीसवाल सभ्यता की खोज का श्रेय किसे जाता है? डॉक्टर सूरजभान को 1970 में की थी। सीसवाल सभ्यता की खोज का श्रेय किसे जाता है? डॉक्टर सूरजभान को 1970 में इन्होंने इसकी खोज की थी, यानी कि खुदाई करवाई थी। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतालीस, हरियाणा के किस स्थान से सिंधु घाटी सभ्यता स्थल की खुदाई से पहले से पहली बार सोने के मणके मिले? दोस्तों क्वेश्चन है, हरियाणा के किस स्थान से सिंधु घाटी सभ्यता स्थल की खुदाई से पहली बार सोने के मनके मिले? राखीगढ़ी से। कहां से? राखीगढ़ी हिसार से। क्वेश्चन नंबर एक सौ चालीस, जॉर्ज थॉमस द्वारा कितने गांवों को बसाया गया था? दो सौ तिरपन गांव बसाए थे उसने, दो सौ तिरपन गांव। क्वेश्चन नंबर एक सौ इकतालीस, पाकिस्तान के प्रसिद्ध क्रिकेटर इमाम उल हक हरियाणा के किस जिले से संबंध रखते हैं? हिसार से। हिसार में कहाँ से? हांसी से। हांसी हिसार से। ओके, क्वेश्चन नंबर एक सौ बयालीस, तीस जुलाई 1919 को गांधी को हरियाणा में दूसरी बार कहां से गिरफ्तार किया गया? दोस्तों 30 जुलाई 1919 को इन्हें फिर गिरफ्तार कर लिया गया, यानी कि पहली बार भी कहीं गिरफ्तार हुए थे पलवल में 10 अप्रैल 1919 को, तो दूसरी बार कहां गिरफ्तार हो गए श्रीमान? 30 जुलाई 1919 को हिसार में गिरफ्तार हुए। कहां गिरफ्तार हो गए? हिसार में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एक सौ तिरतालीस, सीसवाल सभ्यता को किस सभ्यता के समकालीन माना जाता है? दोस्तों सीसवाल सभ्यता को वैदिक सभ्यता के समकालीन माना जाता है। वैदिक सभ्यता, आर्यों द्वारा बसाई गई सभ्यता को वैदिक सभ्यता के नाम से जानते हैं दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट, सीसवाल सभ्यता के लोग किस जाति के होते थे? निग्रो ऑस्ट्रेलियन जाति के, निग्रो ऑस्ट्रेलियन जाति के होते थे सीसवाल सभ्यता के लोग। क्वेश्चन नंबर एक सौ पैंतालीस, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में हिसार से किसने नेतृत्व किया था? नवाब नूर मोहम्मद खान और शहजादा मोहम्मद आजम ने। शहजादा मोहम्मद आजम और नवाब नवाब नूर मोहम्मद खान ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में नेतृत्व किया था। कहां से? हिसार से। क्वेश्चन नंबर एक सौ छियालीस, नवपाषाणकालीन कृषक बस्तियों के प्रमाण कहां से मिले हैं? दोस्तों नवपाषाणकालीन जो कृषक बस्तियों के प्रमाण मिले हैं सीसवाल सभ्यता से मिले हैं। सीसवाल सभ्यता जो कि चेटांग नदी के किनारे, चोटांग नदी के किनारे, दृश्यवती नदी के किनारे, सरस्वती नदी के किनारे बसी हुई थी, हिसार में थी, यहां से मिले हैं नवपाषाणकालीन कृषक बस्तियों के प्रमाण। ओके दोस्तों, नवपाषाणकालीन जिसमें पत्थर का आविष्कार हुआ था, ओके, एक स्थान पर रहना सीख लिया था, बहुत सी बातें। क्वेश्चन नंबर एक सौ सैंतालीस, हरियाणा में देसी घी की सबसे पुरानी मंडी कहाँ पर है? उकलाना हिसार से। और उकलाना क्या है? एक आरक्षित सीट है विधानसभा की। क्वेश्चन नंबर एक सौ अड़तालीस, हरियाणा में मार्बल चाय उद्योग कहाँ पर स्थित है? उकलाना हिसार में है मार्बल चाय उद्योग। नेक्स्ट, हरियाणा का सबसे बड़ा सिंधु घाटी सभ्यता स्थल कौन सा है? राखीगढ़ी हिसार। हरियाणा का सबसे बड़ा सिंधु घाटी सभ्यता स्थल कौन सा है? राखीगढ़ी हिसार। ओके दोस्तों, राखीगढ़ी हिसार से किस ऋषि का संबंध है? जमदग्नि ऋषि का। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 150, हरियाणा में सिंधु घाटी सभ्यता स्थल राखीगढ़ी किस जिले में है? भाई हिसार में। यही तो कहानी हम गा रहे हैं इतनी देर से, लेकिन ये क्वेश्चन भी अपने आप में बनता है जो कि पूछा हुआ भी है, इसीलिए इसको बताया गया है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 151, हरियाणा में किस स्थान से सिंधु घाटी सभ्यता स्थल से गेहूं, चावल के दाने, ईंट का अनगार मिला है? राखीगढ़ी से मिला है भाई। कहाँ से मिला है? राखीगढ़ी से मिला है। गेहूं, चावल के दाने और ईंट का अनगार, ये कहाँ है? हिसार में है। क्वेश्चन नंबर 152, हरियाणा के किस स्थान से जमदग्नि ऋषि का संबंध है? आ गया भाई, जमदग्नि ऋषि राखीगढ़ी हिसार से संबंध है इनका। जमदग्नि अग्नि, अग्नि यानी कि सबको जला के राख कर देती है, राख मतलब राखीगढ़ी। क्वेश्चन नंबर 153, हरियाणा का सबसे बड़ा एडवेंचर पार्क कहाँ स्थित है? MG adventure park, MG adventure and theme park Hisar, MG adventure and theme park Hisar दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 154, हरियाणा में रेलवे शिपिंग यार्ड का निर्माण कहाँ किया जा रहा है? रेलवे शिपिंग यार्ड का निर्माण दोस्तों हिसार में किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 155, हरियाणा में अगर गणराज्य की स्थापना कहाँ हुई? दोस्तों अगर गणराज्य अग्रोहा हिसार में। कहाँ हुई? अग्रोहा हिसार में। नेक्स्ट, हरियाणा की कुश्ती में प्रथम भीम अवार्डी महिला कौन है? इन्हें 2002-3 में क्या मिला था? भीम अवार्ड मिला था। कुश्ती की प्रथम भीम अवार्डी महिला सुनीता शर्मा, कहाँ की रहने वाली? हिसार की। क्वेश्चन नंबर 157, सुनीता शर्मा को कौन कौन से अवार्ड मिले हैं? भारत केसरी, हिंद केसरी, अर्जुन अवार्ड, ये मिले हैं सुनीता शर्मा जी को अवार्ड दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 158, हिसार के कौन कौन से दो गांव को गोकुल ग्राम घोषित किया गया है? तो हिसार के जो दो गांव हैं वो है साहिवाल और गिद्ध, इन्हें गोकुल ग्राम घोषित किया गया है भाई। नेक्स्ट, हिसार के किन्नर गांव का नाम बदलकर हाल ही में क्या कर दिया गया है? गैबी नगर, गैबी नगर कर दिया गया है किन्नर गांव का नाम बदलकर। नेक्स्ट, हरियाणा का प्रथम बाल विवाह, विवाह, विवाह मुक्त गांधीनगर गांव कहां पर है? तो प्रथम बाल विवाह मुक्त गांधीनगर गांव हिसार में है भाई। कहां है? हिसार में, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 161, हरियाणा की प्रथम महिला कुश्ती, कुश्ती कोच उषा शर्मा सिहाग का संबंध किस जिले से है? दोस्तों हरियाणा की प्रथम महिला कुश्ती कोच उषा शर्मा सिहाग, इनका संबंध हिसार से ही है। क्वेश्चन नंबर 162, माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई करने वाली हरियाणा की सबसे कम उम्र की 16 वर्षीय महिला कौन है? शिवांगी पाठक, हिसार की। 16 मई 2018 को चढ़ी थी। कब चढ़ी? 16 मई 2018 को। नेक्स्ट, हरियाणा में हिरण उद्यान कहाँ पर है? यह है दोस्तों हिसार में, और दूसरा है महम में। हिसार हिरण उद्यान की स्थापना 1970 में 42 एकड़ में की गई, ठीक है। और हिसार का आज का अंतिम क्वेश्चन, हिसार से विधानसभा की कौन-कौन सी सीटें हैं? दोस्तों सबसे ज़्यादा सीटें सात, कहाँ से है? हिसार से। कौन-कौन सी है? ये है दोस्तों हिसार, हांसी, आदमपुर, बरवाला, नलवा, नारनौंद, उकलाना, और उकलाना आरक्षित सीट है दोस्तों, ठीक है। नलवा से विधायक कौन है वर्तमान में? रणवीर गंगवा, जो कि विधानसभा के क्या है, उपाध्यक्ष भी हैं। दोस्तों अभी स्टार्ट होता है हमारा अम्बाला जिला। अम्बाला जिले से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चनों की जो सीरीज है वो है 89 क्वेश्चन। कितने? 89 क्वेश्चन। तो घबराना नहीं है, दिल छोटा नहीं करना है। सुबह सुबह का एक घंटे का अगर ये वीडियो हमने देख लिया तो ये लगा ली दिन भर की जो हमारी सारी हरियाणा जी के है ना, वो तो हमने कवर कर ली। और ये बचा क्या, 22 नंबर की लड़ाई है हरियाणा जी के, मैथ की तरह 15 की नहीं है, कहीं हल्के में ले लो, क्योंकि हल्के में लेने वाली जो चीज़ें होती है ना वो भारी पड़ जाती है भाई, ठीक है। इसीलिए स्टार्ट करते हैं अभी अम्बाला जिला भी। हमने 40 दिन में कवर करना है, टोटल 40 पीरियड में पूरे के पूरे टॉपिक कवर, ओके। तो सबसे पहले अम्बाला का पहला क्वेश्चन, गठन 1 नवंबर 1966 को, मंडल अम्बाला मंडल के अंतर्गत आता है अम्बाला। क्षेत्रफल पंद्रह सौ चौहत्तर वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल है अम्बाला का। लिंगानुपात आठ सौ पिचासी लड़कियां प्रति 1000 लड़के। नेक्स्ट, साक्षरता दर बयासी पॉइंट जीरो नाइन प्रतिशत। जनसंख्या ग्यारह लाख अट्ठाईस हजार तीन सौ पचास दो हज़ार ग्यारह के अनुसार। साक्षरता दर 2011 के अनुसार। जनसंख्या घनत्व 717 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर 2011 के अनुसार। आरक्षित सीट मुलाना, जहां पे महर्षि मार्कंडेश्वर यूनिवर्सिटी है, मुलाना क्या है, एक आरक्षित सीट है। आगे आता है तहसील। देखिए अम्बाला, बराड़ा, नारायणगढ़ और अम्बाला कैंट, ये क्या है, तहसील है। क्या है, तहसील है। और नारायणगढ़ से कुछ याद आया? नारायणगढ़ और कालका में गिरिपादीय मृदा को क्या कहा जाता है, घर कहा जाता है। क्या कहा जाता है, घर कहा जाता है। और कंघी कहाँ कहा जाता है, जगाधरी में। आगे याद दिलाएंगे, फिर आएगा, घबराइए मत।
नेक्स्ट, उप तहसील शहजादपुर, साहा और मुलाना, ये क्या है? उप तहसील है। उपमंडल अम्बाला, बराड़ा और नारायणगढ़, ये क्या है दोस्तों? उपमंडल है। खंड ब्लॉक अम्बाला, अम्बाला टू, बराड़ा, शहजादपुर, साहा, नारायणगढ़, ये क्या है? खंड है, ब्लॉक। अम्बाला टू बोले तो अम्बाला सिटी। उपनाम, अम्बाला के उपनाम, अम्बाला के उपनाम दोस्तों मिक्सी सिटी, वैज्ञानिक विज्ञान नगरी, वैज्ञानिक नगरी, उपकरणों की नगरी, अप्रेंटिस सिटी, ये क्या है? अम्बाला के उपनाम है। क्वेश्चन नंबर टू, सरस मेला 2019 का आयोजन किस जिले में हुआ था? दोस्तों सरस मेला 2019 का जो आयोजन हुआ था अम्बाला कैंट में हुआ था, 22 फरवरी से 5 मार्च 2019 तक। नेक्स्ट, कोरी भाषा का मुख्य क्षेत्र कौन सा था? अम्बाला। कोरी भाषा का मुख्य क्षेत्र कौन सा? अम्बाला। क्वेश्चन नंबर फोर, कोरी भाषा का अन्य नाम क्या कौन सा था? कोरी भाषा का अन्य नाम दोस्तों अम्बला, अम्बालवी। क्या नाम था? अम्बालवी। नेक्स्ट, भाषा के कुल 650 शब्दों की रचना किसने की है? दोस्तों भाषा के कुल 650 जो शब्दों की रचना की है वो की है डॉक्टर कैलाश चंद्र सिंघल ने। किसने? डॉक्टर कैलाश चंद्र सिंघल के द्वारा की गई है भाषा के 650 शब्दों की रचना। ओके नेक्स्ट, हरियाणा के किस जिले से सबसे ज्यादा नेशनल हाईवे गुजरते हैं? सबसे ज्यादा एनएच नेशनल हाईवे गुजरने वाला जिला कौन सा? अम्बाला। देखिए यहाँ से नेशनल हाईवे 44 गुजरता है, नेशनल हाईवे तीन सौ बावन गुजरता है, एक सौ बावन गुजरता है और 65 गुजरता है। Okay next question number seven, प्रसिद्ध सूरजपुर सीमेंट कारखाना हरियाणा के किस जिले में है? दोस्तों सूरजपुर सीमेंट कारखाना अम्बाला में है। क्वेश्चन नंबर एट, सूरजकुंड गुरुद्वारा हरियाणा के किस जिले में है, किस स्थान पर है? अम्बाला में है। सूरजकुंड गुरुद्वारा कहाँ है? अम्बाला में। नेक्स्ट, और राजघाट गुरुद्वारा कहाँ है? बताइए जरा कमेंट बॉक्स में बताइए, राजघाट गुरुद्वारा कहाँ है? क्वेश्चन नंबर नाइन, हरियाणा में किस स्थान पर बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ चौक है? अम्बाला सिटी में। अम्बाला सिटी में है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ चौक। क्वेश्चन नंबर टेन, अम्बाला मंडल में कौन कौन से जिले आते हैं? दोस्तों अम्बाला मंडल में अम्बाला, कुरुक्षेत्र, पंचकुला और यमुनानगर, ये जिले आते हैं चार। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, उन्नीस सौ उन्नीस में रोल्ट एक्ट का हरियाणा में कहां पर सबसे पहले विरोध हुआ था? दोस्तों हरियाणा में सबसे पहले जो विरोध हुआ था उन्नीस सौ उन्नीस में वो अम्बाला से शुरू हुआ था। कहां से शुरू हुआ था? अम्बाला से। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर बारह, मंजी साहिब गुरुद्वारा हरियाणा के किस स्थान पर है? दोस्तों मंजी साहिब गुरुद्वारा जो है ना वो अम्बाला में है, लेकिन श्री मंजी साहिब कैथल में है और गुरुद्वारा मंजी साहिब रोहतक में है, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तेरह, हरियाणा में भाषा को बढ़ावा देने के लिए उर्दू अकादमी द्वारा अम्बाला और इसके आसपास के क्षेत्रों में कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? दोस्तों सबसे पहली बात तो ये कि उर्दू अकादमी इस पुरस्कार को देती है अम्बाला और इसके आसपास के क्षेत्रों में। सुरेंद्र पंडित सोज पुरस्कार, कौन सा सुरेंद्र पंडित सोज पुरस्कार वितरित किया जाता है? क्वेश्चन नंबर चौदह, उन्नीस सौ छप्पन में विजयानंद समाचार पत्र अम्बाला से किसने निकाला था? आत्माराम जैन ने। किसने निकाला? आत्माराम जैन के द्वारा निकाला गया उन्नीस सौ छप्पन में। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, गुरु गोविंदपुरा साहिब गुरुद्वारा अम्बाला में किसके सम्मान में बनाया गया था? दोस्तों ये बनाया गया था सिखों के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह जी के सम्मान में। सिखों के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह जी के सम्मान में गुरुद्वारा गोविंदपुरा साहिब गुरुद्वारा बनाया गया था। Okay, Guru Govindpura Sahib gurdwara. Next question number सोलह, रेलवे गैरेज एवं वैगन वर्कशॉप कहां पर है हरियाणा में? अम्बाला में। रेलवे गैरेज एवं वैगन वर्कशॉप कहां है? अम्बाला में है। क्वेश्चन नंबर सत्रह, हरियाणा में रेल कोच फैक्ट्री कहां स्थापित की गई है? बराही सोनीपत में। देखना थोड़ा ध्यान देना, सोलह सत्रह और अठारह को अटकाएंगे अभी आपको। नेक्स्ट, हरियाणा का एकमात्र रेल वर्कशॉप कौन सा है? जगाधरी यमुनानगर। देखिए तीनों क्वेश्चन रेल से संबंधित है। रेलवे गैरेज एवं वैगन वर्कशॉप अम्बाला में, रेल कोच फैक्ट्री कहाँ स्थापित की जा रही है? बराही सोनीपत में, और एकमात्र rail workshop Jagadhri Yamunanagar. Okay, next question number उन्नीस, हरियाणा के अम्बाला में वर्षा का प्रमुख कारण क्या है? दोस्तों शिवालिक की पहाड़ियां। वर्षा का प्रमुख कारण क्या है? शिवालिक की पहाड़ियां। क्वेश्चन नंबर बीस, हरियाणा का सर्वाधिक औसत वर्षा वाला जिला कौन सा है? औसत वर्षा वाला जिला है अम्बाला। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, हरियाणा में कांग्रेस की शाखा की स्थापना किसके प्रयासों से हुई थी? दोस्तों अम्बाला में कांग्रेस की शाखा की स्थापना हुई थी किसके प्रयासों से? राय बहादुर मुरलीधर जी के प्रयासों से, जिनका संबंध कहाँ से था? पलवल से। कब हुई स्थापना? अठारह सौ छियासी में अम्बाला में। नेक्स्ट, हरियाणा का प्रथम डाकघर कहाँ खोला गया? दोस्तों हरियाणा का प्रथम डाकघर जो है ना अम्बाला में 1860 में खोला गया। कब खोला गया? अम्बाला में 1860 में। ओके, क्वेश्चन नंबर तेईस, हरियाणा के सबसे बड़े गोलाकार जैन मंदिर का निर्माण कहाँ किया जा रहा है? दोस्तों हरियाणा के सबसे बड़े गोलाकार जैन मंदिर का निर्माण अम्बाला सिटी में किया जा रहा है, जैन मुनि विजय इंद्रदीन सुरेश्वर की स्मृति में। कौन? जैन मुनि विजय इंद्रदीन सुरेश्वर जी की स्मृति में।
क्वेश्चन नंबर 24, नागा बाबा की मजार कहां पर है? दोस्तों नागा बाबा की जो मजार है हरियाणा में वो है अम्बाला एयरबेस स्टेशन में। कहाँ है? अम्बाला एयरबेस स्टेशन पर है। नेक्स्ट, राज्य का एकमात्र केंद्रीय पुस्तकालय कहाँ स्थापित किया गया है? राज्य का एकमात्र केंद्रीय पुस्तकालय दोस्तों, एकमात्र केंद्रीय पुस्तकालय अम्बाला में उन्नीस सौ सत्तावन में। कहाँ? अम्बाला में उन्नीस सौ सत्तावन में स्थापित किया गया। क्वेश्चन नंबर 26, हरियाणा की सबसे कम उम्र की कैबिनेट मंत्री कौन रही दोस्तों? सुषमा स्वराज 1977 में बनी थी। उन्नीस सौ बावन में इनका जन्म हुआ था, उन्नीस सौ सतहत्तर में कैबिनेट मंत्री बनी थी, सबसे कम उम्र की, मात्र 25 साल की। ओके, क्वेश्चन नंबर 27, देश की पहली प्रथम महिला विदेश मंत्री कौन बनी? सुषमा स्वराज जी ही बनी। कौन बनी? सुषमा स्वराज जी। नेक्स्ट, सुषमा स्वराज ने किसकी सरकार में शिक्षा मंत्री का पद मिला था? दोस्तों शिक्षा मंत्री का पद मिला था इनको देवीलाल जी की सरकार में। यहीं पर ये कैबिनेट मंत्री बनी थी मात्र 25 वर्ष की उम्र में 1977 में। नेक्स्ट, सुषमा स्वराज का जन्म हरियाणा के किस जिले में हुआ था? अम्बाला में हुआ था। 14 फरवरी उन्नीस सौ बावन को हुआ था दोस्तों, 14 फरवरी उन्नीस सौ बावन को। क्वेश्चन नंबर 30, अभिनेता ओमपुरी, अभिनेत्री जूही चावला, परिणीति चोपड़ा का संबंध किस जिले से है? दोस्तों यह है घासीराम कोतवाल जी, इनका संबंध जूही चावला और परिणीति चोपड़ा, इनका सभी का संबंध है दोस्तों अम्बाला से। और प्रसिद्ध गजल गायिका जोहराबाई भी, उनका संबंध भी कहाँ से है? अम्बाला से है। क्वेश्चन नंबर 31, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की शुरुआत हरियाणा के किस जिले में सबसे पहले हुई थी? हरियाणा के किस स्थान पर सबसे पहले हुई थी दोस्तों? अम्बाला में हुई थी 10 मई अठारह सौ सत्तावन को। कब हुई? 10 मई अठारह सौ सत्तावन को। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 32, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में शहीद हुए क्रांतिकारियों के सम्मान में हरियाणा में कहां पर शहीदी स्मारक बनाया जा रहा है दोस्तों? ये बनाया जा रहा है अंबाला में 22 एकड़ में। कहां पर? अंबाला में 22 एकड़ में बनाया जा रहा है। क्वेश्चन नंबर 33, फ्रोजन टीयर शहीद स्मारक हरियाणा में किस स्थान पर है? दोस्तों फ्रोजन टीयर शहीद स्मारक है अंबाला में। फ्रोजन टीयर शहीद स्मारक अंबाला में। क्वेश्चन नंबर 34, प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी लाला दुलीचंद का संबंध किस स्थान से है? लाला दुलीचंद दोस्तों इनका संबंध भी अंबाला से ही है। कहां से है? अंबाला से है। क्वेश्चन नंबर 35, प्रसिद्ध साहित्यकार विशंबरनाथ कौशिक हरियाणा के किस जिले से संबंध रखते थे? अंबाला से। कहां से रखते थे? अंबाला से। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 36, प्रसिद्ध मासिक पत्रिका चांद का प्रकाशन किसने किया था? दोस्तों चांद पत्रिका का प्रकाशन विशंभरनाथ कौशिक जी ने 1928 में किया था। कब किया था? 1928 में। नेक्स्ट, हरियाणा की किस पत्रिका में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में वीरों को फांसी दिए जाने का वर्णन है? तो ये पत्रिका है चांद पत्रिका। और इनका जो अंक था, चांद पत्रिका जो का जो अंक था कौन सा? फांसी अंक में 1928 में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में शहीद हुए शहीदों का वर्णन दिया गया है दोस्तों। कौन सा अंक? फांसी अंक। पत्रिका कौन सी? चांद पत्रिका। कब? 1928, विशंभरनाथ कौशिक जी की। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 38, प्रसिद्ध कहानी ताई और रक्षाबंधन के लेखक कौन है? दोस्तों प्रसिद्ध कहानी ताई और रक्षाबंधन, इन दोनों के लेखक है विशंभरनाथ कौशिक जी। क्वेश्चन नंबर 39, प्रसिद्ध हास्य व्यंग्य दुबे की कहानियां के लेखक कौन है? विशंभरनाथ कौशिक जी है। विशंभरनाथ कौशिक जी ही है। क्वेश्चन नंबर 40, वृक्षारोपण से संबंधित प्रमुख कंडी परियोजना कहाँ चलाई गई है? दोस्तों अम्बाला एवं यमुनानगर में चलाई गई है कंडी परियोजना। क्वेश्चन नंबर 41, स्वामी दयानंद जी प्रथम बार अम्बाला कब आए थे? प्रथम बार अम्बाला आए थे दोस्तों 17 जुलाई 1878 को। उसके बाद में आए रेवाड़ी में, वहां पर इन्होंने गौशाला की स्थापना की थी। ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट, महात्मा गांधी पहली बार अम्बाला में कब आए थे? महात्मा गांधी अम्बाला गए क्यों थे भाई? कब गए थे? 8 मार्च 1921 को आए थे। कब आए थे अम्बाला में पहली बार? 8 मार्च 1921 को। क्वेश्चन नंबर 43, अम्बाला में कौन से रेलवे जोन का मुख्यालय है? दोस्तों उत्तरी रेलवे जोन का मुख्यालय। इंडिया में कितने रेलवे जोन हैं? 18, जिनमें से एक कौन सा है? मेट्रो रेलवे जोन। बचे 17, 17 में से एक उत्तरी रेलवे जोन जिसका मुख्यालय कहां पर है? हरियाणा के अंदर, कहां? अम्बाला में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 44, सुचेता कृपलानी जो कि उत्तर प्रदेश की एवं देश की पहली महिला मुख्यमंत्री बनी थी, का जन्म कहां हुआ था? अम्बाला में। कहां हुआ था? अम्बाला में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 45, नांगल उत्थापक सिंचाई परियोजना किस जिले से संबंधित है? दोस्तों नांगल उत्थापक सिंचाई परियोजना जिसकी लंबाई 80 किलोमीटर, ये अम्बाला से संबंधित है। कितनी है? 80 किलोमीटर अम्बाला से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 46, हरियाणा का प्रथम निजी विश्वविद्यालय कौन सा है? दोस्तों हरियाणा का प्रथम निजी विश्वविद्यालय महर्षि मार्कंडेय विश्वविद्यालय मुलाना, 2009 में इसे निजी बनाया गया था, उन्नीस सौ तिरानवे में इसकी स्थापना हुई थी। ओके, याद रखेंगे भाई। क्वेश्चन नंबर 47, अंग्रेजों द्वारा सबसे पुराना कब्रिस्तान कहाँ स्थित है? अंग्रेजों का सबसे पुराना कब्रिस्तान है अम्बाला में। नेक्स्ट, प्रसिद्ध पर्यटक स्थल किंगफिशर हरियाणा के किस स्थान पर है? अम्बाला में है। किंगफिशर किस स्थान पर है? अम्बाला में। क्वेश्चन नंबर 49, वैज्ञानिक उपकरणों का कितने प्रतिशत निर्यात अम्बाला से होता है? दोस्तों वैज्ञानिक उपकरणों का 35% जो निर्यात है ना वो अम्बाला से ही होता है। कहाँ से होता है? अम्बाला से होता है। क्वेश्चन नंबर 50, हरियाणा में पक्की सड़कों का सर्वाधिक घनत्व वाला जिला कौन सा है? पक्की सड़कों का सर्वाधिक घनत्व वाला जिला है अम्बाला, और सबसे कम जींद।
नेक्स्ट, अम्बाला में बम फैक्ट्री की स्थापना किसने की थी? दोस्तों हिसार के रहने वाले वैद लेखराम जी और यशपाल द्वारा। अम्बाला में बम फैक्ट्री की स्थापना किसने की थी? वैद लेखराम जी और यशपाल जी के द्वारा। नेक्स्ट, अम्बाला की उपायुक्त के बंगले पर बम कब रखा गया? 1909 में। कब रखा गया? 1909 में। ओके, क्वेश्चन नंबर 53, हरियाणा के किस जिले में पनडुब्बियों, पनडुब्बियों के मोटर पंपों का निर्माण किया जाता है? हरियाणा के अम्बाला में दोस्तों, कहां पर? हरियाणा के अम्बाला में पनडुब्बियों के मोटर पंपों का, यानी कि सबमरीन के मोटर पंपों का निर्माण किया जाता है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर चौवन, हरियाणा में कहां पर उषा सिलाई मशीन उद्योग है? दोस्तों अम्बाला में है उषा सिलाई मशीन उद्योग। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पचपन, प्रसिद्ध सेंट पॉल गिरजाघर कहां पर स्थित है? प्रसिद्ध सेंट पॉल गिरजाघर अम्बाला में दोस्तों। अठारह सौ बावन से अठारह सौ सत्तावन के बीच में इसका निर्माण कार्य किया गया था। 1971 में भारत पाकिस्तान की लड़ाई के दौरान में यह बुरी तरह ग्रस्त हो गया था दोस्तों। कब? 1971 में भारत पाकिस्तान की लड़ाई में बुरी तरह ग्रस्त हो गया था, यानी कि बहुत ज़्यादा बम गिरे थे इस वजह से। नेक्स्ट, मिक्सी ग्राइंडर उद्योग, गैस स्टोव उद्योग किस जिले के हैं? अम्बाला के। मिक्सी ग्राइंडर उद्योग, गैस स्टोव उद्योग किस जिले के हैं? अम्बाला के। और दोस्तों क्वेश्चन नंबर अट्ठावन, थोड़ा सा ध्यान से देखना, थोड़ा सा ध्यान से देखना इस क्वेश्चन को, ठीक है। फूड पार्क, क्या फूड पार्क साहा कहाँ स्थित है? दोस्तों यह है अम्बाला में। देखिए हरियाणा में कितने फूड पार्क है? चार। साहा अम्बाला में, राई सोनीपत में, नरवाना जींद में और डबवाली सिरसा में। <clears throat> ये चार क्या है? फूड पार्क है। अगर हम बात करें मेगा फूड पार्क की तो दोस्तों तीन है। कौन सा? एक तो साहा अम्बाला वाला बिल्कुल वही, दूसरा राई सोनीपत वाला और तीसरा बराही सोनीपत। राई सोनीपत, बराही सोनीपत और साहा अम्बाला। ओके दोस्तों, मेगा फूड पार्क कितने? कितने मेगा फूड पार्क? तीन। फूड पार्क कितने? चार। ओके, क्वेश्चन नंबर 59, हरियाणा में महावीर उद्यान और इंदिरा उद्यान कहाँ है दोस्तों? अम्बाला में है। महावीर उद्यान और इंदिरा उद्यान कहाँ है? अम्बाला में। क्वेश्चन नंबर 60, गुरुद्वारा लखनौर साहिब, शीशगंज गुरुद्वारा, संगीत साहिब गुरुद्वारा, बादशाही बाग गुरुद्वारा, मंजी साहिब गुरुद्वारा हरियाणा में कहाँ पर स्थित है? दोस्तों ये सारे के सारे जो अम्बाला के अंदर स्थित है। कहाँ है? अम्बाला में स्थित है सारे के सारे गुरुद्वारे। क्वेश्चन नंबर इकसठ, खड़गा गोल्फ कोर्स यानी कि आर्मी से रिलेटेड है दोस्तों, हरियाणा में किस स्थान से है, किस स्थान पर है? यह है अम्बाला में। खड़गा गोल्फ कोर्स जो कि आर्मी जिसको डील करती है, आर्मी जिसका पूरा मेंटेनेंस करती है, पूरा प्रबंधन करती है, ये कहाँ पर है? अम्बाला में है दोस्तों, Khadga golf course. Okay, next question number बासठ, सिरमौर हिमाचल प्रदेश के राजा लक्ष्मी नारायण के द्वारा बसाया गया शहर कौन सा है? दोस्तों राजा लक्ष्मी नारायण के द्वारा नारायणगढ़ बसाया गया है। कौन सा? नारायणगढ़।
क्वेश्चन नंबर तिरसठ, सिरमौर का किला कहाँ स्थित है? दोस्तों सिरमौर का किला जो है ना अम्बाला में स्थित है। कहाँ है? अम्बाला में। नेक्स्ट, सिरमौर के किले का निर्माण किसने करवाया था? राजा कुलसन ने करवाया था सिरमौर के किले का निर्माण। किसने? राजा कुलसन ने। क्वेश्चन नंबर पैंसठ, अम्बाला की प्रमुख नदियां कौन कौन सी है? टांगरी और मारकंडा। टांगरी और मारकंडा ये दोनों अम्बाला की प्रमुख नदियां हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर छियासठ, हरियाणा में सोना कहाँ पाया जाता है? हरियाणा में सोना दोस्तों नारायणगढ़ में पाया जाता है, मारकंडा और टांगरी नदी के अंदर। मारकंडा और टांगरी नदी के अंदर, उसके पानी में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सड़सठ, मारकंडा पुराना नाम क्या? अरुणा नदी। मारकंडा नदी अम्बाला में किस स्थान से प्रवेश करती है? दोस्तों ये काला अंब से प्रवेश करती है। कहाँ से? काला अंब। और एक काला अंब दोस्तों पानीपत में है। कहाँ है? पानीपत में है, जहां पानीपत की तीसरी लड़ाई हुई थी सत्रह सौ इकसठ में अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच में, जिसमें मराठे जी हार गए थे। ठीक है, सत्रह सौ इकसठ में हुई थी, काला अंब में हुई थी, पानीपत में हुई थी। ये काला अंब कहाँ है? अम्बाला में है। यहाँ से क्या एंट्री करती है? मारकंडा नदी एंट्री करती है। मारकंडा नदी का दूसरा नाम क्या है? अरुणा नदी है। क्या नाम है? अरुणा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर अड़सठ, हरियाणा का सबसे पुराना एवं बड़ा एयरबेस जो कि 1948 में स्थापित किया गया, कहां पर है? अम्बाला में। अम्बाला एयरबेस स्टेशन 1948, हिसार एयरबेस स्टेशन 1964, याद रखना। नेक्स्ट, सॉरी हिसार नहीं सिरसा, माफी चाहूंगा, सिरसा एयरबेस स्टेशन उन्नीस सौ चौंसठ, दोनों आर्मी के हैं। नेक्स्ट, हरियाणा का प्रथम एवं एकमात्र सिविल अस्पताल जहां पर हार्ट अटैक के मरीजों के स्टेंट उपलब्ध है, अम्बाला कैंट सिविल अस्पताल। कौन सा है? अम्बाला कैंट सिविल अस्पताल। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर, अम्बाला की स्थापना चौदहवीं शताब्दी में किसके द्वारा की गई थी? तो भाई अम्बा राजपूत के द्वारा की गई थी, चौदहवीं शताब्दी में की गई थी। किसने की थी? अम्बा राजपूत ने की थी, चौदहवीं शताब्दी में की थी अम्बाला की स्थापना। नेक्स्ट, अम्बाला का नाम किस देवी के नाम पर पड़ा? दोस्तों माँ अम्बा भवानी के नाम पर पड़ा है अम्बाला का नाम। किसके नाम पर? माँ अम्बा भवानी जी के नाम पर। क्वेश्चन नंबर बहत्तर, वामन द्वादशी का मेला हरियाणा में किस स्थान पर भरता है? दोस्तों अम्बाला और कैथल दोनों में भरता है वामन द्वादशी का मेला। ओके, क्वेश्चन नंबर तिहत्तर, शारदा देवी का मेला हरियाणा में कहाँ भरता है? त्रिलोकपुरी अम्बाला में भरता है दोस्तों शारदा देवी का मेला। कहाँ भरता है? त्रिलोकपुरी अम्बाला में भरता है शारदा देवी का मेला। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर, तीज का मेला हरियाणा में कहाँ भरता है? पिंजौर खेड़ा अम्बाला, जिसको पंजोखड़ा, पिंजौर खेड़ा अम्बाला दोस्तों। क्वेश्चन नंबर पिछहत्तर, गंगाराम की हवेली कहाँ पर स्थित है? दोस्तों गंगाराम की जो हवेली है वो है अम्बाला में। और सिखों की हवेली कहाँ है बताइए? गुरुग्राम में। गंगाराम की हवेली कहाँ है? अम्बाला में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर छिहत्तर, देश की सबसे पुरानी सैनिक छावनी कहाँ पर है? अम्बाला कैंट दोस्तों, अठारह सौ तैंतालीस में इसकी स्थापना हुई थी। कब हुई? अठारह सौ तैंतालीस में।
नेक्स्ट, अंग्रेजों द्वारा स्थापित देश का प्रथम जिला, अंग्रेजों ने जिसकी स्थापना की वो प्रथम जिला दोस्तों अम्बाला। कब? अठारह में स्थापना की दोस्तों। किसकी? अम्बाला की। किसने की? अंग्रेजों ने की। कब की? अठारह में की। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर अठहत्तर, प्राचीन समय में अम्बाला में कौन सा गणराज्य था? दोस्तों कुणिंद गणराज्य था, कुणिंद गणराज्य था अम्बाला में। नेक्स्ट, कैनिंग ने कहां से हरियाणा में सबसे पहले डाक टिकट प्रारंभ किया? दोस्तों कैनिंग ने अठारह सौ छप्पन से अठारह सौ बासठ के बीच में कहां से हरियाणा में डाक टिकट प्रारंभ किया? अम्बाला से। नेक्स्ट, हरियाणा के किस स्थान पर सबसे पहले आर्यों ने अपना स्थायी निवास बनाया था? आर्यों ने अपना स्थायी निवास हरियाणा में जो बनाया था दोस्तों अम्बाला में बनाया था। कहां बनाया था? अम्बाला में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इक्यासी, हरियाणा की लोकसभा में आरक्षित सीटें कौन सी है? दोस्तों एक तो अम्बाला और दूसरी है सिरसा। हरियाणा की लोकसभा में दस सीटें हैं, दस में से दो है आरक्षित, कौन कौन सी? अम्बाला और सिरसा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर बयासी, हरियाणा में हल्दी का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? अम्बाला में होता है हल्दी का सर्वाधिक उत्पादन। क्वेश्चन नंबर तिरासी, अम्बाला शहर बस अड्डे का नाम बदलकर किसके नाम पर कर दिया गया है? दोस्तों 2020 में, कब? 2020 में 14 फरवरी 2020 को सुषमा स्वराज जी के नाम पर अम्बाला सिटी बस स्टैंड का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? Sushma Swaraj bus stand. Okay, next question number चौरासी, प्रसिद्ध गजल गायिका शास्त्रीय गायिका जोहरा बाई का संबंध कहाँ से है? अम्बाला से है। ओके, नेक्स्ट, हरियाणा का पहला बस डिपो कहाँ स्थापित किया गया? दोस्तों अंबाला में 7 सितंबर 1950 को हरियाणा का पहला बस डिपो स्थापित किया गया था। वर्तमान में कितने बस डिपो हैं बताइए, कमेंट बॉक्स में आपके आंसर का इंतजार रहेगा कि वर्तमान में हरियाणा में कितने बस डिपो हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर छियासी, प्राचीन समय में हरियाणा के किस जिले में सर्वाधिक आम पाए जाते थे? अंबाला में दोस्तों। प्राचीन समय में कहाँ पाए जाते थे सर्वाधिक आम? अंबाला में। क्वेश्चन नंबर सतासी दोस्तों, नाथूराम गोडसे जी को अंबाला जेल में कब फांसी दी गई? दोस्तों नाथूराम गोडसे जी को अंबाला जेल में 15 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को फांसी दी गई थी। कब दी गई? 15 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। और आज का अंतिम क्वेश्चन, आज का अंतिम क्वेश्चन जिसके साथ ही हमारे कवर हो जाएंगे 253 क्वेश्चन। अंबाला से विधानसभा सीटें कौन कौन सी है? दोस्तों अंबाला से जो विधानसभा सीटें हैं वो है अंबाला कैंट, अंबाला सिटी, नारायणगढ़ और मुलाना। और जो मुलाना है एक आरक्षित सीट है। क्या है? आरक्षित सीट है।
दोस्तों आज ये जो हमने कवर किया है 253 क्वेश्चन, आशा है उम्मीद है कि आपको पसंद आए होंगे। और ये है जो आपकी अपनी खुद की हरियाणा मुस्कान बुक है, इस पुस्तक को पढ़ने के बाद ऑटोमेटिक चेहरे पे मुस्कान आ जाएगी, क्योंकि बहुत मेहनत से दोस्तों इस पुस्तक को तैयार किया है, जीरो त्रुटि के आधार पर तैयार किया गया है। लेकिन आप एक बात समझ सकते हैं कि कोई कितनी भी मेहनत क्यों ना करे, कितना भी ध्यान क्यों ना रखे, point percent, point one percent तो त्रुटि रह ही जाती है। तो उम्मीद है कि इसमें त्रुटियां नहीं होगी, लेकिन फिर भी कोई छूट जाती है तो उसे इग्नोर कर देना। और ये पुस्तक पढ़ने के बाद में हरियाणा के कोई भी एक्स वाई जेड एग्जाम में जो हरियाणा जी की आती है ना, वो मान के चलो 22 नंबर की अगर आती है तो ईजिली 22 को आप ऐसे हिट कर जाएंगे। क्यों हिट कर जाएंगे? क्योंकि 2 या 3 नंबर की करंट की आती है और करंट में आपको पीडीएफ हर महीने की 10 तारीख को आप मुझे व्हाट्सएप कीजिए, मेरे पर्सनल नंबर eight seven two seven zero nine zero three zero eight के ऊपर आपको पीडीएफ मिल जाएगी। ओके, क्या मिल जाएगी आपको? पीडीएफ मिल जाएगी। ओके दोस्तों, ओके, थैंक यू। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। आपका दिन शुभ रहे, आप स्वस्थ रहें, आप खुश रहें और जल्द ही बैंड बाजा बजे।